दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ग्रैंड पिक्स को लेकर एग्जाम में क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है। हाल ही में एक ग्रैंड पिक्स हुई है जिसका नाम है मोनाको ग्रैंड पिक्स 2021। तो जो मोनाको ग्रैंड पिक्स 2021 है, इसको किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Max Verstappen इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैक्स वर्स्टापेन ने 2021 का मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीत लिया है। इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं, सेलिब्रेट करते हुए ये उनका फ़ोटो देख रहे होंगे। अब दोस्तों हम लोग इसी के साथ में वर्ष 2021 में जितनी भी ग्रैंड पिक्स हुए हैं उसका रिवीजन कर लेते हैं। हालांकि 2021 में अभी कोविड चल रहा है तो लगभग 2-3 इवेंट ऐसे हैं जो कि पोस्टपोन हो चुके हैं। उसके अलावा जो इवेंट्स हो चुके हैं उसका रिवीजन करते हैं। उससे पहले आपसे बताना चाहूँगा, जो लोग पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, रेगुलर बेसिस पर इस चैनल पर Current Affairs पढ़ाया जाता है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने से जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास में आ जाएगा। सबसे पहले इवेंट हुआ था बहरीन ग्रैंड पिक्स। तो बहरीन ग्रैंड पिक्स 2021 को लेविस हैमिल्टन ने जीता था। ऑप्शन देखकर इसको टिक कर देना। उसके बाद में था Emilia Romagna Formula One Grand Prix, इसको भी, इसको जीता था मैक्स वर्स्टापेन ने। उसके बाद में हुआ था पोर्तुगीज ग्रैंड पिक्स 2021 और पोर्तुगीज ग्रैंड पिक्स 2021 को लेविस हैमिल्टन ने जीता था। इसके बाद में आता है स्पेनिश ग्रैंड पिक्स जिसको जीता था लेविस हैमिल्टन ने। उसके बाद में मोनाको ग्रैंड पिक्स जिसको अभी हम पढ़ रहे हैं, इसको जीता है मैक्स वर्स्टापन ने। तो आपका पूरा रिवीजन भी यहाँ पर दोस्तों हो गया। Current affairs का अगला प्रश्न बनेगा कि एक बार फिर से किसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का नया अध्यक्ष बना दिया गया है? तो एक बार फिर से नरिंदर बात्रा को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नरिंदर बात्रा को, जो कि पहले से ही इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष थे, एक बार फिर से इनको इसका अध्यक्ष बना दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नरिंदर बात्रा का फोटो देख सकते हैं जिनके कार्यकाल को एक्सटेंड कर दिया गया है, एक बार फिर से इनको इसका अध्यक्ष बना दिया गया है। इनको अगले तीन साल यानी कि वर्ष 2024 तक के लिए फिर से अपॉइंट कर दिया गया है। आरबीआई में कोई भी जब पोस्ट आती है तो वो क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो आरबीआई का ये वाला question, this one is very important. Board of Reserve Bank Innovation Hub, RBIH के नाम से इसको जानते हैं, इसके नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? आंसर हो जाएगा हाल ही में राजेश बंसल को। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा राजेश बंसल को आरबीआईएच का नया सीईओ बनाया गया है। Board of Reserve Bank innovative innovation Hub, option number 20 का राइट आंसर हो जाएगा।
इसमें आप देख सकते हैं RBI innovation hub appoints Rajesh Bansal as new CEO. इसका फोटो भी देख सकते हैं राजेश बंसल को, जिनको इस पद पर अपॉइंट कर दिया गया है। अब चूंकि अपॉइंटमेंट की बात हुई है तो हाल ही में पिछले दो तीन महीनों में जितने इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है उसको भी रिवीजन कर लेते हैं। जैसे कि डीसीबी बैंक के एमडी एंड सीईओ बनाए गए हैं मुरली नटराजन, जिनका फोटो आप देख सकते हैं। उसके बाद में अभी आपको करवाया था कुछ दिनों पहले क्वेश्चन, सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए कंपनी हेड कौन बनाए गए हैं? सतोशी उचिदा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद में हमने पढ़ा था फुटवियर कंपनी बाटा इंडिया के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं, तो गुंजन साहा इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में हमने पढ़ा था भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच कौन बनाया गया है, तो रमेश पोवार इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनका की फोटो भी देख सकते हैं। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन का नया ह्यूमैनिटेरियन चीफ किसे बनाया गया था? मार्टिन ग्रीफिक्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आफ्टर that BPCL PSU जो है उसका नया सीएमडी किसे बनाया गया है? अरुण कुमार सिंह, इसका राइट आंसर हो गया था। नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के सीईओ लास्ट वीक करवाया था, आंसर हो जाएगा पद्म कुमार नायर को बनाया गया है, ऑप्शन देकर टिक कर देना। आगे चलते हैं आरबीआई, देखो आरबीआई का नाम फिर से आ गया, अभी हमने पढ़ा था आरबीआईएच का नया सीईओ चीफ आरबीआईएच, अभी हम पढ़ रहे हैं आरबीआई का नया एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कार्यकारी निदेशक किसे बनाया गया है, तो जोस के कट्टूर इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनका फोटो भी देख सकते हैं, जोस के कट्टूर इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक कंपनी है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है जैसे कि माइक्रोमैक्स, इसके सीईओ कौन है? इसके सीईओ का नाम है राहुल शर्मा। ये वो कंपनी है जो कि न्यूज़ में चल रही है। अभी डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज थी जो कि कोरोना की वैक्सीन बनाने पर काम कर रहे थे, उस कंपनी का नाम बहुत ज़्यादा फेमस चल रहा है, इसके सीईओ का नाम है जीबी प्रसाद, ये आपको याद होना चाहिए। And last but not the least Adobe company के सीईओ कौन है? शांतनु नारायण। Current affairs के अगले शानदार क्वेश्चन में चलते हैं। वर्ष 2021 का टेम्पलेटन प्राइज किसे प्रदान किया गया है? अच्छे से देख लेना, हर साल ये प्रश्न एग्जाम में रिपीट होता है। पिछले साल का ये प्रश्न आरआरबी एनटीपीसी में कई बार पूछा गया है। तो हाल ही में जेन गुडॉल को, Jane Goodall option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, जेन गुडॉल को वर्ष 2021 का टेम्पलेटन प्राइज दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं ये वाला फोटो लिखा है कॉन्ग्रेचुलेशंस जेन गुडॉल, जिनको विनर बनी है, winner for the prize of 2021 Templeton prize, ये इनको दिया गया है।
इनका चेहरा भी आप देख सकते हैं, आ, आपको लंबे समय तक याद रहेगा। ये बाई वर्क क्या करते हैं, बाई प्रोफेशन ये प्रकृतिवादी हैं, प्रकृति के संरक्षण के लिए काम करने वाली हैं। साथ ही साथ में प्रकृति के साथ साथ में जानवरों की रक्षा के लिए काम करती हैं। और बेसिकली इनको जानवरों का जो माइंड होता है, बुद्धि होती है और मानवता पर उनके जीवन के जो रिसर्च के काम हैं उनको लेकर इनको ये प्राइज़ दिया गया है। तो टेम्पलेटन प्राइज़ 2021 को इनको दिया गया है, जिनका नाम है जेन गॉडल। Current affairs के अगले प्रश्न में समुद्री आपदाओं का पता लगाने और महासागरों पर निगरानी रखने के लिए किस देश ने H Y two D satellite को लॉन्च कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैलाने वाला देश चाइन, चाइना। तो चाइना ने हाल ही में एक सैटेलाइट लॉन्च किया है जिसका नाम है एच वाई टू डी। ये सैटेलाइट क्या करेगा, ये पहले से ही अगर महासागरों में कोई तूफान उठ रहा है, कोई भी हलचल हो रही है, कोई आपदा आने वाली है, इसका पहले से ही आ, पता लगा सकता है चाइना। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं चाइना ने सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया है अपना न्यू ओशियन ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जिसका नाम है H two D, H Y two D, मतलब पूरा फुल फॉर्म हुआ हायांग टू डी। तो हयांग टू डी नाम से इस सैटेलाइट को लॉन्च किया है। तो एच वाई टू डी का full form Haiyang two D नाम से ये सैटेलाइट चाइना देश ने लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है कोविड नाइन्टीन की एंटीबॉडी किट का क्या नाम है जिसको डीआरडीओ ने मई 2021 में लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा डिप्को वैन। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इस पर एक अलग से भी मैंने वीडियो बनाया है कि ये किट किस तरीके से काम करती है। अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो चैनल पर जाकर आप उसको देख सकते हैं। दोस्तों ये जो किट होती है डिप्को वैन, ये पचहत्तर रुपये की किट है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ की है और जून के दूसरे हफ्ते में आपको मिलने लगेगी मार्केट में। ये सेवेंटी फाइव मिनट में आपको घर पर ही ये बता सकती है कि आपको अगर कोरोना वायरस हो जाए तो आपका शरीर पहले से रेडी है उससे फाइट करने के लिए या फिर नहीं है। ये आप घर बैठे पता लगा सकते हैं। या फिर आपको पहले कोरोना वायरस हो चुका है और अब दोबारा आपको ये पता करना है कि मेरे शरीर में एंटीबॉडी है कोरोना से लड़ने के लिए या नहीं, तो उस चीज़ का पता आप घर पर लगा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया किट है। जो लोग वैक्सीन लगवा रहे हैं तो वैक्सीन लगवाने के बाद में अगर आपको ये कन्फ्यूज़न है कि अगर मुझे अब कोरोना वायरस हो गया तो मेरा शरीर काम फाइट कर पाएगा नहीं, तो उसको भी ये घर बैठे ही पता लगा सकता है। मेरा रिकमेंडेशन है अगर आपको ये किट मिले तो आप इसको सभी मेंबर्स को ज़रूर चेक करें। ठीक है, आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन बनेगा कि India and Asian geopolitics the past present नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक को शिव शंकर मेनन ने लिखा है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि ये जो पुस्तक है इसको शिव शंकर मेनन ने लिखा है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इंडिया एंड एशियन जियोपॉलिटिक्स आप देख सकते हैं इसको शिव शंकर मेनन के द्वारा लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा, किस मंत्रालय ने नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर और एरिया ऑफिसर मॉनिटरिंग एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो हाल ही में ये दो नए मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है जिसको मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो पहला जो ऐप है नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर, इसके नाम से ही पता चल रहा है मॉनिटर, किसी चीज़ पर निगरानी रखने का ये जो ऐप है, इसको ये क्या करेगा, ये मनरेगा नाम से जो स्कीम चलती है उसके तहत काम करने वाले जो श्रमिक होते हैं उनकी रियल टाइम अटेंडेंस पता कर सकता है। मतलब इसमें जियो टैग का इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे ही आप इससे फ़ोटो लेंगे तो वो आपकी लोकेशन को भी उसमें टैग करेगा। जैसे मान लो आप लखनऊ में कोई फ़ोटो ले रहे हैं तो लखनऊ एरिया को वहाँ पर वो टैग करेगा, तो इससे ये पता चल जाएगा कि नरेगा स्कीम के तहत कितने वर्कर इस समय वहाँ पर काम कर रहे हैं। इसका इस ऐप के माध्यम से पता लगाया जा सकता है फ़ोटो खींचकर। तो दोस्तों ये जो दो ऐप हैं, नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर और दूसरा एरिया ऑफिस मॉनिटरिंग ऐप, इसको दोनों को ही मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन बनेगा, किस देश ने मई 2021 में seventh BRICS astronomy working group B A W G meeting आयोजित करी है, किसके द्वारा करी गई है? तो आंसर हो जाएगा भारत ने इसको आयोजित किया है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। वर्चुअली इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया है। और इस बार ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप की ये जो मीटिंग है ये सातवां संस्करण था, तो ये भी आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी, भारत ने इस देश को मेजबान किया, इस मीटिंग को मेजबान किया है, मतलब भारत ने इसको ऑर्गेनाइज किया है। तो आप देख सकते हैं India hosted a seven meeting, seventh meeting of BRICS astronomy working group. तो आप देख सकते हैं वर्चुअली इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया है। क्वेश्चन बनेगा, विश्व कछुआ दिवस वर्ल्ड टर्टल डे प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल ये जो टर्टल डे है ये 23 मई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ल्ड टर्टल डे हर साल 23 मई को मनाया जाता है। Option number C will be the right answer. इसमें आप देख सकते हैं 23 मई वर्ल्ड टर्टल डे, ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं।
वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम है वो है टर्टल्स रॉक। टर्टल्स रॉक इसका राइट आंसर हो जाएगा। एसएससी, रेलवे और एनटीपीसी में एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जो कछुआ है टर्टल, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो इसका वैज्ञानिक नेम होता है टेस्टूडाइंस। टेस्टूडाइंस इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। दोस्तों दिवस वाले कुछ क्वेश्चंस का रिवीजन कर लेते हैं। मार्च के कुछ क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं। मार्च 11 मार्च को वर्ल्ड किडनी डे मनाया जाता है और इस बार इस दिवस की थीम थी living well with kidney disease. याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे कब मनाया जाता है? 15 मार्च को हर साल मनाया जाता है। और इस बार के लिए इस दिवस की थीम क्या थी? वो थी टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। ये इसका राइट आंसर हो। दोस्तों चूंकि इस समय पूरे देश में वैक्सीनेशन का काम चल रहा है तो वैक्सीनेशन पर एक क्वेश्चन बन सकता है। नेशनल वैक्सीनेशन डे कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा 16 मार्च को हर साल ये दिवस मनाया जाता है। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया जाता है? 18 मार्च को मनाया जाता है। थीम वाले क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, आपको बता रहा हूँ। रिसाइकलिंग हीरोज इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस कब मनाया जाता है? 20 मार्च को हर साल मनाया जाता है और इसका जो थीम है happiness for all forever. World sparrow day 20 मार्च को ये दिवस मनाया जाता है। I love sparrows इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है और थीम हो जाएगा be proud of your mouth. ठीक है, इसको याद रखेंगे, इसका थीम भी। नेशनल प्रोटीन डे 27 फरवरी को मनाया जाता है और इस वर्ष इसका थीम हो जाएगा पावरिंग विद प्लांट प्रोटीन। 28 फरवरी को मनाया जाता है नेशनल साइंस डे और इस वर्ष के लिए साइंस डे का जो थीम था वो था future of S T I impact on education and work. उसके बाद में प्रवासी भारतीय दिवस एनआरआई डे कब मनाया जाता है? तो every year ninth of January को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। थीम हो जाएगा contributing to the Atmanirbhar Bharat. National youth day हर साल 12 जनवरी को मनाया जाता है। थीम हो जाएगा channelising youth power for nation building. इसके बाद में आता है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन 24 जनवरी को मनाया जाता है और थीम हो जाएगा रिकवर एंड री, री Revitalize education for the COVID nineteen generation, important है, इसमें कोविड का नाम आ गया तो इंपॉर्टेंट हो गया, याद रखिएगा। उसके बाद में नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? हर साल 26 जनवरी से एक दिन पहले 25 जनवरी को हर साल नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। थीम हो जाएगा making our voters empowered, vigilant, safe and informed, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि किस प्रसिद्ध पर्यावरणविद को चिपको आंदोलन के नेता का चौरानवे वर्ष की आयु में हाल ही में निधन हो गया है? आंसर हो जाएगा Sundar Lal Bahuguna. Option number D सही हो जाएगा, सुंदर लाल बहुगुणा हाल ही में इनका निधन हो गया है और ये चिपको आंदोलन के लिए फेमस थे। चौरानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। सुंदर लाल बहुगुणा का फोटो देख सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में और कल के वीडियो में आपको बताऊंगा। चलते हैं अगला क्वेश्चन बनेगा, नेहरू तिब्बत एंड चाइना पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो Avtar Singh Bhasin, option number B सही हो जाएगा। अवतार सिंह के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है, इस समय बड़ी फेमस है, नेहरू तिब्बत एंड चाइना। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अवतार सिंह भसीन, जिन्होंने नेहरू तिब्बत और चाइना नाम से इस पुस्तक को लिखा है, इसका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है स्क्रीन पर दिख रहा है। साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन तभी मिलेगा जब आपने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा होगा। जल्दी से।